मॉर्निंग एवरीवन। आज से हम लोग है सो एक नई सोच के साथ में, एक नए विचार के साथ में इस जो Session को है, Physics class को है सो कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। हम है सो जो टॉपिक वाइज पढ़ा रहे थे, ठीक है, कुछ कुछ बहुत सारा टॉपिक है सो मिक्स करके पढ़ाते थे, लेकिन नहीं, अब जो टॉपिक एक ही टॉपिक को पढ़ाऊँगा और उससे रिलेटेड जितने भी सारे को पढ़ाऊँगा, ठीक है। लेकिन हाँ, एक ही वीडियो में, चाहे वो कितना भी छोटा रहे, ठीक है, लेकिन हाँ एक एक दिन नहीं लूँगा, एक दिन में हो सके दो तीन चार ऐसा करके वीडियो डालूँगा और छोटा छोटा ही डालूँगा, जिससे आपको अच्छे से समझ में आए और उस टॉपिक को आप कभी भी देख सकें। ऐसा नहीं कि लॉन्ग लॉन्ग लेक्चर बना दूँ, लॉन्ग लॉन्ग वीडियो बना दूँ, बस आप लोग टॉपिक खोजते रहे, कहाँ बताएँ कहाँ बताएँ कहाँ बताएँ, ठीक है, वैसा नहीं। अब एक टॉपिक बताऊँगा और वो भी पूरा क्लियरली, ठीक है। तो हम लोग इस, इससे पहले कौन सा टॉपिक को कंप्लीट किए थे, सेल को कंप्लीट किए थे, बैटरी को कंप्लीट किए थे, आपको भी पता होगा, ठीक है। तो आज के डेट में हम लोग इस Electromotive force यानी EMF क्या होता है इसके बारे में पढ़ेंगे। ज़रा सा मैं आपको बता दूँ तो कोई भी अगर हम लोग करंट के बारे में बात कर रहे थे, अगर करंट फ्लो कर रहा है कोई भी कंडक्टर में या किसी भी चीज़ में, तो वो क्या करता है, जब फ्लो करता है तो वो सो उस पर सो एक फोर्स काम करता है, ठीक है, जिसका नाम है EMF। अब इसको सो डिटेल में समझना है तो वो ज़रा सा हम लोग पढ़ते हैं, ठीक है। तो the EMF of a source, EMF क्या है, एक सोर्स है, मे बी डिफाइंड एज, क्या डिफाइन करता है वो देखते हैं। The work done by the source in taking a unit positive charge from lower to the higher potential, ठीक है। जो ये मतलब एक यूनिट पॉजिटिव चार्ज को हम लोग ले रहे हैं, ठीक है, इसको इस लोअर से हायर पोटेंशियल तक पहुंचाने के लिए जो वर्क डन करता है सोर्स, जो सोर्स वर्क डन करता है यानी काम कर रहा है एक यूनिट पॉजिटिव चार्ज को लोअर से हायर पोटेंशियल तक पहुंचाने के लिए, उसी को हम लोग बोलते हैं क्या, EMF, ठीक है। एक और तरीके से हम लोग समझ सकते हैं कि the EMF of a source is equal to the maximum potential difference between its terminals. मतलब EMF एक सोर्स है जो किसके इक्वल होता है, maximum potential difference, potential difference के इक्वल होता है दो टर्मिनल के बीच का, यानी दो टर्मिनल के बीच का जो मैक्सिमम Potential difference होगा उसके इक्वल होगा हमारा EMF, ठीक है। और when it is in the open circuit, और सर्किट क्या होना चाहिए, ओपन होना चाहिए। ओपन और क्लोज सर्किट आप लोग को बताएँ नहीं बताएँ, अगर नहीं बताएँ तो आगे बता दूँगा, और आप लोग को पहले से पता होगा तो बहुत अच्छे, ठीक है। अगर हम लोग EMF का बात करें तो वर्क डन बाय चार्ज, यानी चार्ज के द्वारा कितना ज़्यादा वर्क डन किया जा रहा है उसी को हम लोग बोलते हैं EMF, यहाँ वर्क डन बाय चार्ज। ऐसा यूनिट करें तो वोल्ट होता है, ऐसा यूनिट क्या होता है, वोल्ट होता है, ऐसा यूनिट क्या होता है, वोल्ट होता है, याद रखिएगा, ठीक है।
अब इससे रिलेटेड एक और टॉपिक है जो हम लोग को पढ़ना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। EMF को हम लोग और भी आगे बहुत अच्छे तरीके से वीडियो मतलब, उम, वो फिगर के थ्रू समझेंगे, लेकिन अभी नहीं, थोड़ा सा आगे, ठीक है। लेकिन उससे पहले हम लोग देख लेते हैं EMF versus Potential Difference, यानी EMF क्या है और Potential Difference क्या है, दोनों में डिफरेंस क्या है, ये आप लोग को एग्जाम में पूछ सकता है, ठीक है, पूछता भी है। तो ज़रा सा हम लोग देख लेते हैं, पाँच छः पॉइंट को पढ़ेंगे जो आप लोग को याद रखना है, ठीक है। तो पहला में it is the work done by a source in taking a unit charge once round the complete circuit, ठीक है। एक कंप्लीट सर्किट में एक यूनिट चार्ज के द्वारा जो वर्क डन किया जाता है उसी को बोलते हैं EMF, ठीक है। एक सोर्स, वैसा सोर्स जिसके द्वारा एक यूनिट, एक ऐसा सोर्स जो यूनिट पॉजिटिव चार्ज को एक कंप्लीट सोर्स में, मतलब कंप्लीट सर्किट में काम करा दे, उसी को बोलते हैं EMF। Potential Difference क्या बोलता है? It is the amount of work done, ठीक है। यहाँ बोल रहा था it is the work done by a source, यहाँ बोल रहा है it is the amount of work done in taking a unit charge from one point of a circuit to another. एक पॉइंट से दूसरा पॉइंट तक, पूरा सर्किट नहीं बोल रहा, एक पॉइंट से दूसरा सर्किट पॉइंट तक अगर कोई भी यूनिट पॉजिटिव चार्ज के थ्रू जो वर्क डन हो रहा है उसका पूरा अमाउंट, वही है सो Potential Difference हो गया, ठीक है। मतलब एक यूनिट पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक का यहाँ डिफरेंस है, और यहाँ क्या बोल रहा है, कंप्लीट सर्किट में बोल रहा है, ठीक है। दूसरा पॉइंट की बात करें तो it is equal to the maximum Potential Difference between the two terminals of a source when it is in the an open circuit. अब भी हम लोग पहले पढ़े थे, ठीक है। ये क्या होता है, इक्वल होता है मैक्सिमम Potential Difference का, किसके किसके बीच का, दो टर्मिनल के बीच का, ठीक है। और ये सो मतलब क्या एक ओपन सर्किट में होता है, जबकि Potential Difference में exist between any two points, जबकि Potential Difference सो एग्जिस्ट करता है दो पॉइंट के बीच का, ठीक है। ये सर्किट का नहीं, दो पॉइंट के बीच का, और ये सो एक क्लोज्ड सर्किट में होता है। ये सेकेंड पॉइंट था, ठीक है। अब हम लोग नेक्स्ट थर्ड पॉइंट देखते हैं, it exist even when the circuit is not close. ये कब एग्जिस्ट करता है, जब ऐसो सर्किट हमारा क्लोज नहीं होता, जबकि Potential Difference कब है सो एग्जिस्ट करता है, जब सर्किट है सो क्लोज होता है, ठीक है। फोर्थ पॉइंट की बात करें तो it has non electrostatic origin, ठीक है। ये सो इलेक्ट्रोस्टैटिक ओरिजिन नहीं होता है, ठीक है, जबकि it originates from the electrostatic field setup. जब हम लोग इलेक्ट्रोस्टैटिक करते हैं तो उसमें ओरिजिनेट होता है Potential Difference, ये हम लोग इलेक्ट्रोस्टैटिक्स यूनिट में पढ़े हुए थे, ठीक है। इट इज अ कॉज, इसके कारण से होता है, ठीक है। ये सो कर, काम करवाने का कारण बनता है, लेकिन इट इज एन इफेक्ट, ये सो इफेक्ट डालने का काम करता है Potential Difference, ठीक है। जहाँ EMF कारण बनता है वहाँ Potential Difference इफेक्ट डालता है, ठीक है।
सिक्स्थ पॉइंट की बात करें तो it is larger, larger than the potential difference across any circuit element. कोई भी सर्किट एलिमेंट में ये सो Potential difference हमेशा बड़ा होता है EMF, जबकि it is always less than the EMF, जबकि ये जो Potential difference होता है हमेशा छोटा होता है EMF से, ठीक है। तो ये छोटा सा टॉपिक था जिसमें हम लोग क्या समझे, Potential difference क्या होता है, ठीक है, EMF क्या मतलब EMF क्या होता है और EMF के साथ में Potential difference क्या होता है और दोनों के बीच का डिफरेंस क्या है, ठीक है। ये छोटा सा टॉपिक है माय डियर फ्रेंड्स, और नेक्स्ट वीडियो में इसके अगला हम लोग टॉपिक को कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो आई होप EMF का टॉपिक आप लोग को अच्छे से समझ में आया होगा, ठीक है। तो थैंक यू एवरीवन।